Good morning class third and सभी बच्चों का वेलकम है न्यू क्लास में। क्लास है आपकी थर्ड, तो सभी बच्चों के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन। और सब्जेक्ट है बच्चों आपका हिंदी रिमझिम, और मैं कुसुम रावत आपकी हिंदी की टीचर हूँ। तो आपको मैं हिंदी पढ़ाऊँगी बच्चों। तो आज बच्चों हम आपको कंटेंट्स के बारे में बताएंगे कि आपके पास हिंदी में क्या-क्या है, ठीक है ना। तो आप अपनी बुक जो है ओपन कर लीजिए, अगर आपके पास बुक अवेलेबल है तो अपनी बुक ओपन कर लीजिए और कंटेंट्स देखिए यहाँ पे कहाँ क्या है। तो सबसे पहले देखिए इसमें कविता से स्टार्ट है कक्कू। पेज नंबर भी इसमें दिया गया है, कौन से पेज में आपकी जो कक्कू कविता है वो कहाँ पे है। चैप्टर नंबर टू देखिए, से की बाज मक्खी, एक कहानी है। फिर इसमें देखिए चांद वाली अम्मा, चैप्टर नंबर थ्री। और यहाँ पे देखिए चैप्टर नंबर थ्री के अंदर एक कहानी और आई है, सूरज और चांद ऊपर क्यों गए के। और फिर है आपका चैप्टर नंबर फोर, मन करता है, ये भी एक कविता है बच्चों, मन करता है। चैप्टर नंबर फाइव, फाइव है बहादुर बित्तो, ये भी कहानी है। और चैप्टर नंबर फाइव के अंदर एक कहानी और आई, मूस की सवारी। चैप्टर नंबर सिक्स देखिए, हमसे सब कहते, ये भी कविता है, ठीक है। एक बच्चा क्या कह रहा है, हमको ही सब कुछ आ, सब कहते हैं, डांटते हैं, ठीक है ना, तो उसी पे संबंधित ये है। और फिर चैप्टर नंबर सेवन देखिए, टिप टिपवा, ये भी एक कहानी है। चैप्टर नंबर एट, बंदर बाट। और चैप्टर नंबर एट के अंदर देखिए यहाँ पे अकल बड़ी या भैंस, कहानी है ये भी। और चैप्टर नंबर नाइन देखिए, कब आऊं। चैप्टर नंबर टेन, क्यों जी मल और कैसे कैस लिया। और इसमें ही कविता क्यों जी मल चैप्टर नंबर टेन के अंदर आई है, सर्दी आई कविता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आग जल रही है और कोई कंबल ओढ़ के बैठा है, तो सर्दी आई कविता है। और यहाँ पे देखिए चैप्टर नंबर इलेवन है, ग्यारह, मीरा बहन और बाघ।
और कहानी की कहानी, चैप्टर नंबर इलेवन के अंदर क्या है, कहानी की कहानी। और चैप्टर नंबर ट्वेल्व देखिए, जब मुझे सांप ने काटा। और इसके अंदर है बच्चों के पत्र। बच्चों के पत्र जानते हैं आप, जैसे आप किसी को लिखते हैं अपने दोस्तों को या अपनी मौसी को या अपने आ, मामा मामी किसी को भी आप लिखते हैं तो बच्चों के पत्र। फिर है चैप्टर नंबर थर्टीन, मिर्च का मज़ा। यहाँ पे देख रहे हैं मिर्च का मज़ा, ये कविता है। चैप्टर नंबर फोर्टीन है सबसे अच्छा पेड़। ठीक है, सबसे अच्छा पेड़ कौन होता है, तो पेड़ों के बारे में इसमें बताया गया है इस कहानी में। और फिर चैप्टर नंबर फोर्टीन के अंदर देखिए पत्तियों का चिड़ियाघर, तो पत्तियों के बारे में यहाँ पे आपको बताया जाएगा। और फिर लास्ट में है चैप्टर नंबर फोर्टीन के अंदर ही नाना नानी के नाम ये कविता है। नाना नानी, जब आप नाना नानी के घर पे जाते हैं किस तरीके से किया वहाँ पे मस्ती करते हैं, तो उसके बारे में इसमें कविता में बताया गया है। तो सबसे पहले बच्चों आज आप क्या करेंगे, अपना कंटेंट्स देखेंगे और जो आपकी हिंदी की कॉपी है उसको आप तैयार करेंगे। So thank you.